हेले दुस्तों स्वागत थे आपका अपने चैनल पसल मेनिया वितंकुर में आरारबी पियो प्रलेम्स के कॉंपटिशन फाइट की बात करें तो 40 नंबर तक फाइट ही नहीं है अगर आपकी थोड़ी भी तयारी है कंटिन्यू प्रेक्टेस आपने की है कंटिन्यू मॉक टेस्ट आपने लगाए हैं तो 40 नंबर तक आप आसानी से पहुँच जाओगे और जो असली फाइट होगी वो 40 नंबर के बाद अगले 20 से 25 नंबरों के लिए होगी और उसमें सबसे अना important होगा आपके exam की सुरुवाद और question का selection जब आपके सुरुवाद अच्छी हो जाती है, question का selection आपका बहतर रहता है तो आप उस target तक आसानी से पहुँच जाती हो जिसमें आपका exam clear हो सके इसलिए exam में हमेशा सुरुवाद आप उन question से किया कीजिए जो आपके strong point है क्योंकि exam में जब कम समय में सुरुवाद के 15 से 20 questions आप जल्दी बना लेते हो तो confidence आजाता है, क्योंकि exam hall में बैठकर जब हम exam देते हैं तो सबसे अना nervous हम exam के सुरुवाद में ही होते है और जब exam के सुरुवाद अच्छी हो जाती है, शुरुवाद के 5 से 10 में निकल जाते हैं तो काफी confidence भी आ जाता है और पूरे exam में गलतिया होने के chances भी बहुत कम हो जाते हैं और स्रिफ दो दिन ले गए हैं, आज और कल का दिन यहीं सला दूँगा कि आप mock test मत लगाईए क्योंकि आपको नहीं पता कि आज mock test आप जो लगाऊगे या कल जो mock test आप लगाऊगे उसका label आसान है, moderate है या tough है माल लेजी अगर mock test में आपका score कम आता है तो उससे आपका confidence low हो सकता है इसलिए दो दिन आप खूब practice कर सकते हो sectional test, topic test, speed drill से आप जितनी जांदा practice कर सकते हो कीजिए और जिनोंने भी RRB PO Prelims का memory based paper लगाया है तो comment में आप ज़रू मेंशन करें कि memory based paper में आपका कितना score और percentile बना है मिलते हैं फिर next video में चब तक किलिए धन्यवाद